Hello everyone, welcome back to StudyIQ Judiciary. This is me Vasudev Monga. आज हम यहाँ पे एक landmark जजमेंट की बात करेंगे default bail के ऊपर। default bail के ऊपर हमने देखा है कि सेक्शन 167 ऑफ द सीआरपीसी क्या बोलता है कि अगर यहाँ पे चार्जशीट नहीं फाइल हुई, यानी कि इन्वेस्टिगेशन चल रही है अभी तक, बट अभी तक चार्जशीट फाइल नहीं हुई और एक्यूज को जेल में डाला हुआ है, अभी तक इन्वेस्टिगेशन चल रही है, एक्यूज जेल में है और चार्जशीट यहाँ पे 60 दिन तक फाइल नहीं हुई या फिर 90 दिन तक फाइल नहीं हुई, which depends upon the nature of the offence. अगर यहाँ पे 10 साल से 10 साल से कम वाली पनिशमेंट का कोई ऑफेंस है और 60 डेज हो गए अभी तक इन्वेस्टिगेशन चल रही है, बट पुलिस ने अभी तक कोई चार्जशीट नहीं लगाई और इसी टाइम पे एक्यूज यहाँ पे जेल में था, तो यहाँ पे क्या एक्यूज को default bail का राइट नहीं मिलेगा कि अभी तक इन्वेस्टिगेशन चल रही है, हमें तो छोड़ दो? तो ये होता है आपका default bail का right which comes after 60 days और 90 डेज। अगर 10 साल से कम वाला ऑफेंस है 60 डेज, और अगर 10 साल से ज्यादा वाला ऑफेंस है तो 90 डेज तक यहाँ पे पुलिस को चार्जशीट फाइल कर देनी चाहिए, सो that अगर उसको कस्टडी में रखना है तो वो कंटिन्यू कर पाए, मैजिस्ट्रेट के पास वो पावर आ जाए, राइट। अब यहाँ पे ना एक बहुत ही पुराना इशू चला हुआ है, बहुत ही पुराना और लंबा इशू चला हुआ है कि ये जो 60 दिन या 90 दिन है, दिस पीरियड इसको कब से स्टार्ट करना है? जिस दिन यहाँ पे एक्यूज को यहाँ पे रिमांड के लिए भेजा, the day the accused was sent to the custody, क्या उस दिन को यहाँ पे इंक्लूड करना है या एक्सक्लूड करना है? तो यही जो जजमेंट थी इसके रिगार्डिंग काफी टाइम से इशू चल रहा था और अब फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने इस इशू को सॉल्व कर दिया। और मैं दावे से बता सकता हूं कि ये जो क्वेश्चन है, इस जजमेंट से आपको क्वेश्चन नेक्स्ट जजमेंट्स में, नेक्स्ट पेपर्स में 101% देखने को मिलेगा ही मिलेगा। default bail का एक पूरा का पूरा आपके ऊपर क्वेश्चन आएगा, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन, और डेज के अकॉर्डिंग आपको फंसाने की कोशिश करेंगे। और ये जो landmark जजमेंट है उसी के रिगार्डिंग है। अब आपको उसमें यहाँ पे समझाना होगा कि ये जो अगर आखिरी दिन अगर आखिरी दिन अगर चार्जशीट फाइल कर रहे हैं तो वो अगले दिन default bail ले सकता है या नहीं दे सकता। Let's see now. तो अपना इशू यहाँ पे क्या था कि यहाँ पे पहले तो दो जज बेंच ने आगे रेफरेंस में भेज दिया था, टू जज बेंच ने आगे रेफरेंस में भेज दिया था कि whether see a larger bench को भेजा that the question whether the day of the remand is to be included or excluded for considering a claim for the default bail. और ये ऊपर रेफरेंस में क्यों भेजा? बिकॉज मैंने आपको बता ही दिया कि बहुत पुराना इशू चल रहा है, बहुत सारी जजमेंट्स इस तरह की थी जहां पे बोला गया था कि ये जो आखिरी दिन है, सिक्सटीएथ डे या फिर नाइनटीएथ डे उसको एक्सक्लूड करना है या इंक्लूड करना है। सुप्रीम कोर्ट की जजेस, टू टू जजेस बेंचेस की जजेस, हाई कोर्ट्स की डिफरेंट जजमेंट्स थी। फाइनली इसको अब थर्ड थ्री जज बेंच ने यहाँ पे सेटल डाउन किया रेफरेंस में। तो लेट अस सी कि यहाँ से इससे पहले जजमेंट्स क्या थी। There were two important judgments. One was CBI versus Anupam J. Kulkarni and another was State of MP versus Rustam. दोनों की दोनों ये भी यहाँ पे landmark judgments ही थी पहले, बट इन दोनों में हमेशा एक टसल रहती थी, वो क्या थी इसकी बात करते हैं। See in the Anupam J Kulkarni case, यहाँ पे the court has held that the date of the remand shall be included for computing the uh, available period for the investigation for determining entitlement to default bail. यानी कि इंक्लूड करना है। मान लीजिए अगर ए को यहाँ पे आज के दिन, यहाँ पे आज है यहाँ पे फोर्टीन्थ अप्रैल, फोर्टीन्थ अप्रैल को आज यहाँ पे अरेस्ट किया गया, ए को आज फोर्टीन्थ अप्रैल को अरेस्ट किया गया और मैजिस्ट्रेट के पास प्रोड्यूस किया। मैजिस्ट्रेट ने बोल दिया कि इसको कस्टडी में ले जाओ, रिमांड दे दी। पुलिस ने जब रिमांड मांगी तो रिमांड करके उसको भेज दिया। तो ये फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल यहाँ पे फर्स्ट डे होगा, इसके साथ आगे सिक्सटी डेज को काउंट करना होगा। ये यहाँ पे CBI versus Anupam J Kulkarni यहाँ पे इस जजमेंट में बोला गया था। बट उसी केस में यहाँ पे अगर हम बात करें state of MP versus Rustam की, दे वर सेइंग कि ये जो डे है ना आज का दिन, इसको यहाँ पे एक्सक्लूड करना होगा। The day the accused is remanded, उसको यहाँ पे उस दिन यहाँ पे एक्सक्लूड कर दिया जाए और उसके बाद यहाँ पे आपके सिक्सटी डेज शुरू होंगे। तो एक दिन का डिफरेंस हो गया। जो एक दिन का डिफरेंस है ये कितनी लब, कितनी लंबी बात हो सकती है? क्या ये बहुत बड़ा इशू बनना चाहिए था? बिल्कुल बनना चाहिए था। क्यों? Because here we are talking about someone's personal liberty. कोई बंदा एक दिन भी ज्यादा जेल में क्यों रहे? अगर पुलिस सिक्सटी डेज या नाइंटी डेज में इन्वेस्टिगेशन ही नहीं कंप्लीट कर पा रही है and the person is in jail, उसको आपने कस्टडी में रखा हुआ है, तो क्या यहां पे उसका राइट नहीं है कि उसको जेल से बाहर निकालो? That is what the default bail is. After sixty days और ninety days as per the nature of the offence, once get one get a right to default bail if a charge sheet is not filed uh, until the sixty days or ninety days. समझ आई बात? Now ऑब्जर्व क्या किया फाइनली यहां पे अब जजमेंट आ चुकी है सुप्रीम कोर्ट में। ऑब्जर्व ये किया कि ये जो दिन है जिस दिन यहां पे उसको अरेस्ट किया गया, that day will be included, that day will be included. तो पुलिस को यहां पे जिस दिन यहां पे रिमांड मिली है, जिस दिन यहां पे मजिस्ट्रेट ने ऑर्डर दिया है कस्टडी की रिमांड के लिए, वो दिन भी यहां पे काउंट होगा, right. Answering a reference on a significant point of law, the Supreme Court has held that the day of remand remand is to be included for considering the uh, considering a claim for the default bail. That is, the remand bail remand period will be calculated from the day when the magistrate remanded the accused. जिस दिन उसको रिमांड में भेजा वो दिन भी यहां पे इंक्लूड किया जाएगा। यानी कि अगर वो दिन अगर हम मान लेते हैं आज के दिन यहाँ पे अरेस्ट किया गया तो इस दिन को भी काउंट करेंगे, आज के दिन यहाँ पे अरेस्ट के इसको इसको यहाँ पे काउंट करके उसके बाद यहाँ पे 60 days. Let us talk about an offence जिसकी यहाँ पे सजा 10 साल से कम है। Let us talk about theft जिसकी सजा 10 साल से कम है, तो यहाँ पे 60 डेज बाद उसको section 167 clause 2 of the CrPC एक राइट देता है default bail का। और यहाँ पे जब 60 डेज हो गए, यानी कि सिक्सटी फर्स्ट डे को उसके पास राइट है टू फर्निश बेल, वो बेल का अमाउंट दे और वहां से निकल के चला जाए। क्यों? अभी तक इन्वेस्टिगेशन ही नहीं कंप्लीट की भाई पुलिस ने, मुझे जेल में क्यों रखा हुआ है, मेरी भी कोई पर्सनल लिबर्टी है। सीआरपीसी सर विक्टिम्स के लिए तो नहीं है, यहाँ पे वो एक्यूज के लिए भी तो है, बैलेंस करता है दोनों के राइट्स को। An accused becomes entitled to default bail if the charge sheet is not filed by 61st day or the 91st day of the remand, the bench stated. Right? Diagram फिर से बना रहा हूं। मान लीजिए आज यहां पे इसको अरेस्ट किया गया, आज यहां पे मिस्टर ए को अरेस्ट किया गया। पहले इशू क्या था कि जिस दिन अरेस्ट किया गया है इस पीरियड को एक्सक्लूड करना है या इंक्लूड करना है टू काउंट 60 डेज। अगर इसको हम यहाँ पे एक्सक्लूड कर देते तो टोटल यहाँ पे 61 डेज हो जाते, उस दिन भी तो वो जेल में रहा, तो टोटल यहाँ पे 61 डेज हो जाते। अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन ये है that this period will be, this day will be included. तो यानी कि जिस दिन वो अरेस्ट हुआ उससे उस दिन को मिला के 60 डेज और 90 डेज आप यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन कर सकते हो जब तक बंदा जेल में है। और अगर तब तक भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, चार्जशीट नहीं फाइल हुई, तो इन्वेस्टिगेशन आप करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, बट यहां पे उसको default bail का राइट मिल जाएगा under section 167 clause 2 of the CrPC, उसको default bail का राइट मिल जाएगा। क्लियर हुई बात? Moving ahead, see the reasoning behind this. अब जब पेपर में लिखोगे, राइट, लॉ तो आपको पता लगे कि इस, इस दिन को इंक्लूड करना है, इस दिन को इंक्लूड करना है, लॉ तो आपको पता लग गया। रीजनिंग क्या लिखोगे? 15 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। रीजनिंग क्या लिखोगे? Personal liberty. The CrPC जो आपका जो कोड है, it is all talking about the balancing the rights of the accused and the victim, and section 167 which gives one a right to default bail, उसका मेन कंसीडरेशन क्या है? To give the to give the rights to the accused, the one who is in the custody but who is not yet convicted, और अभी तक इन्वेस्टिगेशन ही चल रही है, उसकी भी कोई पर्सनल लिबर्टी है। आर्टिकल 21 उसका फंडामेंटल राइट है, वो आप यहाँ पे रीजनिंग लिखोगे। Interpretation which advances personal liberty should be adopted. कि अगर हम जब लॉ को रीड करते हैं, now we have to determine, Supreme Court को डिटरमाइन करना था, इंटरप्रेट करना था कि इस दिन को इंक्लूड करना है या एक्सक्लूड करना है, तो जो लीगल रीजनिंग है वो किस तरह से डेवलप होगी, that interpretation should be followed which advances the concept of the personal liberty.
Thus, leaning towards the accused right to personal liberty by reducing the 60-day period to something more than 59 days and few hours is based on the constitutional protection protected under Article 20 clause 22 clause 2 and Article 21 of the Indian Constitution. In this way, court's application in dealing with an accused would be considered with an inviolable right of the personal liberty and dignity. और इसके साथ यहाँ पे आप सेक्शन 57 ऑफ द सीआरपीसी भी मेंशन कर सकते हो, जो क्या बोलता है कि भाई सेक्शन 60 50 57 बोलता है, जो यहाँ सेक्शन 57 से आप सेक्शन 167 में जाते हो। सेक्शन 57 बोलता है कि within 24 hours one should be produced before a magistrate, कि अगर पुलिस ने किसी को अरेस्ट किया है तो 24 घंटे से पहले पहले आप उसको मैजिस्ट्रेट के पास लेके जाओगे। अगर आपने उसको अरेस्ट कर लिया तो उसकी तो वहीं से शुरू होगी ना पीरियड, इन्वेस्टिगेशन तो तभी से शुरू हो गई, इसीलिए उस पीरियड को यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। द राइट डिसीजन आपको एक बार फिर से सुना रहा हूं, उसके बाद इसकी जो जजमेंट है, जिस केस की हम बात कर रहे हैं वो जजमेंट के फैक्ट्स देखेंगे, उसके अकॉर्डिंगली भी डिसीजन देखेंगे, बिकॉज 99% जो आपको एग्जाम्स में क्वेश्चन मिलेगा इसी जजमेंट्स के फैक्ट्स से ही मिल जाएगा। इवन तो वो कुछ और फैक्ट्स भी आपको दे सकते हैं, क्योंकि डेज की तो बात है, 60 डेज कंप्लीट हुए, 90 डेज कंप्लीट हुए, बट मोस्ट चांसेस आर कि इसी में से आपको मिल जाएंगे, राइट। डिसीजन एक बारी फिर से सुन लीजिए। The bench observed that the stipulated 60 or 90 day remand period under section 167 of the CRPC ought to be computed from the day when a magistrate authorized remand. जिस दिन रिमांड दे दी उसी दिन को उसकी शुरू हो जाएगी। If the first day of the remand is excluded, अगर यहाँ पे आपने फर्स्ट डे को एक्सक्लूड कर लिया, the remaining period as we as we notice will extend beyond the permitted 60 और 90 डेज, क्योंकि वो 61 और 91 डेज हो जाएंगे, which results in authorized detention beyond the period envisaged under section 167 of the CRPC. और अगर आपने उसको 61st डे भी अगर जेल में रखा तो ये यहाँ पे इलीगल डिटेंशन हो जाएगी। और इलीगल डिटेंशन से बचाने के लिए लॉ कहाँ पे है? आर्टिकल 22 क्लॉज 2, जो आपकी पिछली स्लाइड में मैंने बताया, right. In cases where the chargesheet or the final report is filed on or after the 61st day or 91st day, the accused, in our opinion, is considered would be entitled to the default bail. In other words, the very moment the stipulated 60 or 90 day remand period expires, an indefeasible right to default bail occurs to the accused. Clear हुई बात? मूविंग अहेड, अब ये जजमेंट देख लीजिए आप। ये जो जो भी हमने लॉ डिसाइड किया कि इस इस डे को इंक्लूड किया जाएगा, the day when the magistrate remanded the accused, that period will be included while computing the period for the default bail. इस पीरियड को इंक्लूड किया जाएगा। ये जजमेंट का नाम क्या है? Enforcement Directorate versus Kapil Kapil Wadhawan, 2023 Supreme Court judgment. और इस केस के फैक्ट्स क्या थे?
सिंपल सी बात है, the accused were remanded on 14th of May 2020 and the charge sheet was filed on 30th of July 2020. तो ये जो पीरियड है ना इसके बीच में यहाँ पे 61 डेज हो चुके हैं, 61 डेज ऑलरेडी हो चुके हैं। और वहीं पे एक्यूज की कंटेंशन थी that the accused argued that the 60 days expired on 12th of July itself. आपने यहाँ पे चार्जशीट कब फाइल की है? थर्टीएथ को, थर्टींथ को, बट यहाँ पे ट्वेल्थ को यहाँ पे 60 डेज कंप्लीट हो चुके थे, which means what? Accused get a right to default bail. और उसी तरफ से प्रोसिक्यूशन क्या बोल रहा था कि नहीं, अभी ये दिन को इंक्लूड नहीं कर सकते, अभी हमारे पास एक दिन है और अगर हम आज भी कर रहे हैं तो इसको default bail का राइट नहीं मिला। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया, that day will be included, which means accused को यहाँ पे आपको default bail का राइट मिल चुका है if it is computed from the day of the remand. ED contended otherwise, the trial court denied uh, default bail to the accused while the uh, taking the view that 60 day period will have to be computed by excluding the date of the first remand. जो ट्रायल कोर्ट का डिसीजन था वो क्या था कि इसको एक्सक्लूड करना है तो उसको अभी भी जेल में रखो, अभी राइट नहीं आया। बट उसी केस में यहाँ पे हाई कोर्ट ने बोल दिया कि नहीं, this period, this day will be included and same is being held by the Supreme Court. So now this is the law, this day will be included in computing that period of the uh, period of period for the default bail, that is 60 days or 90 days as per section 167 clause 2 of the Criminal Procedure Code. I hope आपको पूरा लॉ समझ आ गया होगा। And now I should tell you here कि भाई साहब StudyIQ Judiciary आपके लिए यहाँ पे दो तरह के कोर्सेज प्रोवाइड करता है। One is our judiciary Mahapack and another is our smart course. Judiciary Mahapack में we cover the syllabus of the 16 states, 16 states का आपको पूरा पूरा सिलेबस कवर करवाया जाता है, which includes major laws, minor laws, local laws, current affairs, GK and the mock test papers. यानी कि आप ये कोर्स यहाँ पे 11,999 में बाय कर सकते हो। ये अभी एट प्रेजेंट सेल चल रही है, इससे पहले इससे सस्ता कभी भी महापैक नहीं था। If you want to start your preparation, आप यहाँ पे judiciary महापैक लेकर अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं, आज ही के दिन से शुरू कर सकते हैं। बट इस कोर्स को बाय कैसे करोगे, कैसे कैसे वीडियोस को देखोगे, StudyIQ Judiciary की वेबसाइट पे जाओगे, judiciary महापैक को सर्च करोगे और जब बाय करोगे आपको नीचे मिलेगा डिस्काउंट कोड। डिस्काउंट कोड में you have to fill up DEV Dev, ये कोड आपको यूज करना है, Dev code, and you can buy this course. And अगर यहाँ पे आप स्मार्ट कोर्स परचेज करना चाहते हो, जो अभी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, बट स्मार्ट कोर्स है अगर आप एक ही स्टेट की तैयारी करना चाहते हो, बट एट प्रेजेंट यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है, you can take the syllabus of the 16 states if you will buy the Mahapack. तो आप ये लीजिए and use the discount code DEV Dev, and I will see you in the next class. Thank you so much.